हेलो my dear friends, जैसा कि हम सभी को पता है कि सीबीएसई ने सुप्रीम कोर्ट में ये हलफनामा दिया है कि वो criteria क्या रखेगा क्लास ट्वेल्थ के result कैलकुलेशंस का। और जो कि न्यूज़ एजेंसीज के थ्रू, न्यूज़ चैनल्स के थ्रू हमें पता चल रहा है कि आपका क्लास ट्वेल्थ का result जो होगा वो क्लास टेंथ, क्लास एलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ प्री बोर्ड और प्रैक्टिकल्स इन सबको इंक्लूड करके बनेगा। जहाँ पे क्लास टेंथ का result, क्लास टेंथ का जो वेटेज है वो थर्टी परसेंट लिया जा रहा है, क्लास एलेवेंथ का वेटेज थर्टी परसेंट लिया जा रहा है और क्लास ट्वेल्थ का जो वेटेज है वो फोर्टी परसेंट का लिया जा रहा है। तो अब इन सारे वेटेज का आखिर कैलकुलेशन होगा कैसे? जब अगर आपको मान लीजिए आपके प्री बोर्ड के मार्क्स पता हैं, प्रैक्टिकल का आप अप्रोक्सीमेट एक अंदाजा लगा सकते हैं कि 26, 27, 28 ऐसा ही कुछ नंबर आपको मिला होगा, या आप उसको 90 से 98%, 100% के बीच में रख के एक कैलकुलेशन आप कर सकते हो। तो आ, या आप किसी बच्चे का कैलकुलेट करना चाहते हैं तो कैसे कैलकुलेट करेंगे अभी के हिसाब से जो criteria है, आइए उसको कंप्लीट Excel शीट से समझते हैं। ये क्लास ट्वेल्थ result कैलकुलेशंस का Excel शीट बनाया गया। अब जैसा कि देख सकते हैं क्लास टेंथ के लिए क्लास टेंथ के टॉप थ्री सब्जेक्ट्स का कैलकुलेशंस में शामिल किया जाएगा। क्लास एलेवेंथ का कंप्लीट एनुअल रिजल्ट्स को शामिल किया जाएगा, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ का प्री बोर्ड और प्रैक्टिकल्स को शामिल किया जाएगा। तो मैं यहाँ पे ये मान के चल रहा हूं कि क्लास ट्वेल्थ के प्री बोर्ड प्लस प्रैक्टिकल दोनों के मार्क्स ऐड करके आपको डालने हैं। अब यहाँ पे क्या है, क्लास टेंथ के टॉप तीन सब्जेक्ट, तो मैंने यहाँ पे तीन सब्जेक्ट ले लिया, subject one, subject two, subject three. Class eleventh के पांच सब्जेक्ट जो मेन सब्जेक्ट हैं वो मैंने यहाँ पे subject one, subject two, subject three, subject four, subject five ले लिया। क्लास ट्वेल्थ के हमारे पास पांच सब्जेक्ट हैं वो भी यहाँ पे ले लिया। और इन सब का एवरेज कैलकुलेट होगा। तो एवरेज का Formula क्या है, या तो आप इन तीनों को ऐड करके थ्री से डिवाइड कर दीजिए, या सीधा मैंने यहाँ पे एवरेज लिख लिया, एवरेज ए फाइव से सी फाइव। उसी तरह से यहाँ भी मैंने एवरेज इन सारे सेल का एवरेज निकाल लिया यहाँ पे, और इस तरह से मैंने क्लास ट्वेल्थ का एवरेज निकाल लिया। उसके बाद ये कहता है कि thirty percent of class tenth, thirty percent of class tenth, thirty percent of class eleven, forty percent of class twelve. तो जो एवरेज हमारा कैलकुलेट हो रहा है उस एवरेज का थर्टी परसेंट मैंने यहाँ लिखा, उस एवरेज का थर्टी परसेंट क्लास इलेवेंथ का यहाँ लिखा, और उसी एवरेज का फोर्टी परसेंट जो यहाँ पे एवरेज आपको आया था उसका फोर्टी परसेंट हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया, और overall result out of hundred percent ये निकल के आपको आ जाएगा। ये क्या है, हंड्रेड परसेंट पे जो आपका result होगा ये वो है कि ओवरऑल आपका क्या result आया। तो आइए अब एक बच्चे के डेटा को हम एंटर करके चेक करते हैं। सपोज करते हैं किसी बच्चे को सब्जेक्ट वन में मान लेते हैं आउट ऑफ 198 मार्क्स आए, ओके, 88 मार्क्स आए, ओके, एंड 95 मार्क्स आए, तो इसका एवरेज क्या बना, 93 का एवरेज बना। उसके बाद हम सब्जेक्ट वन एलेवेंथ क्लास की बात करते हैं। सपोज करते हैं उसको 85 नंबर्स आए, उसको 90 मार्क्स आए, उसको 92 आए, 91 आए और 95 नंबर्स आ गए, ठीक है। इस तरह से उसका एवरेज क्लास इलेवेंथ का एवरेज क्या बना, उसका 90% का। इस तरह से हम दूसरे सब्जेक्ट का क्लास ट्वेल्थ का प्री बोर्ड प्लस प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल का एक आप अप्रोक्सीमेट अंदाजा ले लीजिए। अगर आप स्टूडेंट हैं और टीचर हैं तो शायद आपको पता ही है कि आपने अपने बच्चों को प्रैक्टिकल में क्या दिया है, प्री बोर्ड के मार्क्स आपके पास अवेलेबल है, तो उन दोनों को ऐड करके मान लीजिए एट्टी नाइन, सॉरी मान लीजिए 89 नंबर्स आए यहाँ पे, ओके। उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे 89 के बाद हमारे पास मान लीजिए 85 मार्क्स आ गए। उसके बाद हमारे पास मान लीजिए यहाँ पे 95 मार्क्स आ रहे हैं। नेक्स्ट सब्जेक्ट पे 96 मार्क्स आ रहे हैं और वहाँ पे 90, चलो 92 मार्क्स आ रहे हैं मान लिया। तो इसका एवरेज बना 91.4। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे 30% अपने आप कैलकुलेट हो गया क्लास टेंथ का। जो 30% का एवरेज था वो हमारा यहाँ से निकल के आ रहा था। तो ये हमारा देखिए, ये हमारा 30% का एवरेज है, ये ये हमारा एवरेज हो गया क्लास टेंथ का, ठीक है। और इसी एवरेज को हमने यहाँ से ये एवरेज और इस एवरेज को हमने क्या किया, यहाँ से ले लिया और ये हमारा एवरेज है, और ठीक है, तो इस एवरेज को हमने यहाँ से लिया और उसका थर्टी परसेंट, उसका कितना कैलकुलेट किया, थर्टी परसेंट। ये थर्टी परसेंट क्लास टेंथ के एवरेज का है नाइन्टी थ्री का, ये थर्टी परसेंट क्लास एलेवेंथ के रिजल्ट का है, ठीक है, नाइन्टी परसेंट का, और ये फोर्टी परसेंट लिया गया है क्लास ट्वेल्थ के रिजल्ट का। मैं आपका ओवरऑल आउट ऑफ हंड्रेड result का बता रहा हूं कि आप कैसे कैलकुलेट करोगे। इंडिविजुअल सब्जेक्ट के बारे में अभी हमारे पास कोई डेटा नहीं है, इसलिए मैं आपको एक्यूरेट कैलकुलेशन नहीं बता सकता हूं, सॉरी टू से, ठीक है। तो ये इस तरीके से इस बच्चे का जो अगर देखा जाए तो 91% के आसपास इसका result, 92 कह सकते हो, तो 92% के आसपास इसका result बन रहा है इस बच्चे का, ठीक है। तो देखते हैं, अब मंडे तक आपको सारा फिगर क्लियर हो जाएगा। उसके बाद शायद मैं इस कंडीशन में रहूंगा कि मैं आपको फुल डिटेल बताऊंगा कि आपका प्रॉपर result कैलकुलेशंस कैसे होगा या आप अपने बच्चों के रिजल्ट्स को कैसे कैलकुलेट करोगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में इसी उम्मीद के साथ कि सीबीएसई का फाइनल criteria मंडे तक डिक्लेयर हो जाएगा। Thank you, bye bye, take care.